बेस्ट Solutions चैनल में आपका स्वागत है। लेटेस्ट वीडियोस देखने के लिए रेड कलर सब्सक्राइब बटन पर अभी क्लिक करें।
अंडे का सेवन सेहत के लिहाज से बहुत ही फायदेमंद माना जाता है और माना भी क्यों ना जाए, क्योंकि इसमें प्रोटीन बहुत ही मात्रा में होता है और शरीर की मांसपेशियों को मजबूत बनाने में प्रोटीन ही जिम्मेदार है। लेकिन यहाँ पर हम छोटी सी एक इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करने वाले हैं। अगर आप अंडे का सेवन करते हैं तो आपको इस वीडियो को पूरा देखना चाहिए, क्योंकि आज हम आपको अंडे के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन देना चाहते हैं। क्योंकि जो लोग नॉनवेज खाते हैं वो लोग अंडे का सेवन हर रोज करते हैं। ऐसे में अंडे के सेवन से जुड़ी हुई कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है जिसको जानना आपके लिए बेहद ज़रूरी है। दोस्तों, अंडे को कई तरह से हम पकाकर खाते हैं। कुछ लोग तो अंडे को कच्चा खाते हैं, कुछ इसे उबाल कर तो कुछ फ्राई करके खाते हैं। अगर अंडे को कच्चा खाया जाए तो यहाँ पर आपको कुछ सावधानी बरतने की ज़रूरत है। अंडे को अगर उबाल कर खाया जाए तो वो सबसे अच्छा है।
दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि आपके दोस्त और रिश्तेदार भी स्वस्थ रहें तो आप इस वीडियो को जल्दी से जल्दी उनके साथ शेयर करें। इस वीडियो को शेयर करने के लिए वीडियो के नीचे इस शेयर बटन के ऊपर क्लिक करें और लिस्ट में व्हाट्सएप और फेसबुक सेलेक्ट करें और जल्दी से इस वीडियो को शेयर करें।
तो चलिए दोस्तों, पहले अंडे को खाने के सही तरीके के बारे में जानते हैं। दोस्तों, अगर आप अंडे को कच्चा खाते हैं तो इसके अंदर का बैक्टीरिया, जिसे हम सैल्मोनेला के नाम से जानते हैं, वो बैक्टीरिया शरीर के लिए काफ़ी हार्मफुल होता है। अगर हम अंडे को कच्चा खाते हैं तो ये बैक्टीरिया हमारे पेट में जाकर पेट की इन्फेक्शन, सिर में दर्द और बहुत सी प्रॉब्लम्स पैदा कर सकता है। तो इसलिए हमेशा ध्यान रखें कि अंडे को कच्चा कभी भी ना खाएं। अगर आप अंडे को उबाल कर खाते हैं तो उबालने से इसके अंदर का बैक्टीरिया सैल्मोनेला मर जाता है, जिस कारण से अंडा हमारे लिए सेफ बन जाता है। लेकिन यहाँ पर भी एक बात आपको ध्यान देने की ज़रूरत है कि अंडे में जो पीला पार्ट है, जिसे हम अंडे की जर्दी कहते हैं, उसका सेवन आपको नहीं करना चाहिए, क्योंकि उसमें कोलेस्ट्रॉल की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है, जो आपके शरीर में कोलेस्ट्रॉल के लेवल को बढ़ा सकती है, जिससे आगे चलकर आपको हार्ट अटैक की समस्या भी आ सकती है। तो आप हमेशा ध्यान रखें, जब भी अंडे का सेवन करें तो इसे उबाल कर खाएं और इसका पीला पार्ट कभी भी ना खाएं। अगर आप इसके पीले पार्ट को खाना चाहते हैं तो आप चार अंडों का अगर सेवन कर रहे हैं तो उसमें से एक अंडे का पीला पार्ट आप खाएं, बाकी तीन का सिर्फ सफ़ेद पार्ट का ही सेवन करें। अगर अंडे के सफ़ेद पार्ट की बात करें तो ये प्योरली प्रोटीन है। ये ऐसा प्रोटीन है जो आपको कहीं और नहीं मिल सकता। अंडे के अंदर का प्रोटीन शरीर के लिए काफ़ी अच्छा होता है, इसलिए अंडे को हमेशा प्रेफर किया जाता है जो लोग जिम या वर्कआउट करते हैं। तो अगर आप अंडे का सेवन करते हैं तो इससे आपको जो फायदे होंगे मैं आपको वो बताता हूं, क्योंकि फायदे जानकर आप वाकई हैरान हो जाएंगे। अगर सुबह खाली पेट बिना येलो पार्ट वाले उबले हुए अंडे का सेवन किया जाए तो ये शरीर के लिए काफ़ी फायदेमंद है। अगर आपके बाल झड़ते हैं तो आपको सुबह खाली पेट उबले हुए अंडे का सेवन ज़रूर करना चाहिए, क्योंकि झड़ते हुए बालों को अगर रोकने का कोई सबसे बढ़िया इलाज है तो वो अंडा ही है। इसीलिए अंडे को सिर पर लगाया भी जाता है। जो लोग अपने बालों को मुलायम, नेचुरली कंडीशन करना चाहते हैं या बालों का झड़ना रोकना चाहते हैं, वो लोग अंडे को अपने बालों के ऊपर लगा भी सकते हैं। अंडे को सुबह खाएं और इसे अपने बालों पर लगाएं। एक महीने में आपके बालों का झड़ना 100% बंद हो जाएगा। बालों के झड़ने से रिलेटेड अगर कोई भी इंसान परेशान है तो डॉक्टर के पास जाने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। बस खाली पेट अंडा खाएं और अंडे को सिर के ऊपर लगाएं। इसके अलावा अगर आपके घुटनों में दर्द है, अगर आपके जोड़ों में कहीं भी दर्द है तो आप अंडे का सेवन ज़रूर करें। मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं, आप अंडे का सेवन करें, दवाइयों का सेवन ना करें, क्योंकि जब आपके घुटनों में या आपको आर्थराइटिस की प्रॉब्लम है तो बहुत से लोग दवाइयां लेना शुरू कर देते हैं। कुछ लोग तो दर्द को ख़त्म करने के लिए पैरासीटामोल खाते हैं। दोस्तों आप ध्यान रखें, ये दवाइयाँ जो आप खाते हैं ये आपके लिए बहुत ही हार्मफुल हैं। अगर आपके घुटनों में दर्द है तो सुबह खाली पेट अंडों का सेवन करना शुरू करें। दो से तीन अंडों का सेवन अगर सुबह खाली पेट किया जाए तो एक से दो महीने में जोड़ों के दर्द से बहुत आराम मिलता है और आर्थराइटिस की प्रॉब्लम को आप चार से छः महीने में जड़ से ख़त्म कर सकते हैं। अगर आप उबले हुए अंडे का सेवन उसके येलो पार्ट के बिना करते हैं तो आपका दिल बहुत ही स्वस्थ रहता है। अगर आप हार्ट अटैक जैसी बीमारी से बचना चाहते हैं तो सुबह खाली पेट अंडे का सेवन करें उसके येलो पार्ट के बिना, तो आपका दिल बहुत ही स्वस्थ रहेगा और हार्ट अटैक की समस्या कभी भी नहीं होगी। तो दोस्तों इस तरह से आप अंडे के जरिए अपने शरीर को बहुत ही स्वस्थ रख सकते हैं। आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें, क्योंकि ये आपका शेयर किसी दूसरे इंसान की ज़िंदगी बचा सकता है। ऐसी ही वीडियोस के लिए आप हमारे इस चैनल बेस्ट Solutions को ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।